नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ओष्ठ्य वर्ण को लेकर। ओष्ठ्य वर्ण यानी कि प, फ, ब, भ और म का उच्चारण कैसे किया जाता है। आज के इस वीडियो में एक और ख़ास बात मैं आपको बताने जा रहा हूं। अक्सर फ के उच्चारण को लेकर लोगों में बहुत कन्फ्यूजन होता है और भारत में तो आप ये समझ के चलिए कि 90% से ज़्यादा जो लोग हैं जो हिंदी बोलते हैं वो फ का बिल्कुल गलत उच्चारण करते हैं, वो उसको उर्दू के फ की तरह बोलते हैं। इसके बारे में हम जानेंगे आगे जब हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे। शुरुआत करते हैं प से। देखिए, चूंकि ये ओष्ठ्य वर्ण का शब्द है तो हम ओष्ठ्य वर्ण की बात कर रहे हैं, तो प वर्ण में जितने भी अक्षर आते हैं उन सब का होठों से उच्चारण होता है। ठीक है, होठ के साथ हम गले का कौन सा हिस्सा इस्तेमाल करते हैं वो इस उच्चारण को बदल देता है। शुरुआत प से करते हैं। देखिए, ओष्ठ्य वर्ण की मैंने बात की तो आप जब इसको सुनते हैं तो आपने देखा होगा कि होठ टच होते हैं, प प प प। ठीक है, इसके बाद जो अगला अक्षर है वो है फ। फ में सिर्फ पी में हमें ह मिलाना है, प में ह मिलाना है, पी में एच मिलाना है। अगर अगर हम अंग्रेजी के हिसाब से बात करें, आपने देखा होगा कि अगर हम फिर शब्द को अगर हम लिखते हैं अंग्रेजी में, फिल्मों के पोस्टर आपने देखे होंगे तो उसमें फ पी एच लिखा जाता है, यानी कि प में ह मिला हुआ है। तो उसी तरह हमको इसका उच्चारण भी करना है। प का उच्चारण हमने किया गले के हिस्से से और होठ से, प। फ का उच्चारण करने में हमें थोड़ा सा गले के निचले हिस्से से ह मिक्स करना है, इसमें प में ह मिलाना है, होठ भिड़ाने हैं क्योंकि ये ओष्ठ्य वर्ण के शब्द हैं। तो ये हुआ फ। अब इस अक्षर को लेकर जो कंफ्यूजन की मैं आपसे बात कर रहा था इस वीडियो की शुरुआत में, वो है फ। लोग क्या करते हैं, होठ भिड़ाकर इसे नहीं बोलते हैं और हवा को पास कर देते हैं, क्योंकि फ में जब नीचे नुक्ता लग जाता है तो ये हो जाता है फ। अंग्रेजी में इसको लिखा जाता है एफ, जैसे एफ आई आर, या फिर हम अगर बात करें कि first, F I R S T, या फिर अंग्रेजी में हम और शब्दों की अगर बात करें तो फॉरेंसिक, एफ ओ। ठीक है, आ, और अगर हम इसको फ बोलते हैं, जो हिंदी का शब्द है, जो हिंदी वर्णमाला में है फ, उसमें होठ भिड़ेंगे, तो हमें इसको फ बोलना है, फ नहीं बोलना। फ उर्दू के जो शब्द होते हैं उनमें ही इस्तेमाल होता है, लेकिन हर उर्दू के शब्द में भी फ इस्तेमाल नहीं होता। इसको लेकर मैंने पहले कई Videos बनाए हैं, आप उनको देख सकते हैं। लेकिन हिंदी का अगर कोई शब्द है तो उसमें फ नहीं होगा। इसको आप बिल्कुल सही उच्चारण करिए हैं फ, फ। फिर फूल, फल, ठीक है, फिरना, ये सारे फ हैं, ये फ नहीं है। फूल नहीं है, ये है फूल। फूल का मतलब मूर्ख होता है, फूल जो फ्लावर होता है, पुष्प। इसी तरह फल, फ्रूट्स, अंग्रेजी में फ्रूट्स और हिंदी में फल। फल नहीं है, फल है। ठीक है, इसी तरह से सांप का जो होता है वो फन होता है। सांप जो फन फैलाकर रहता है वो फन नहीं होता। फन का मतलब दो होता है अंग्रेजी में। अगर हम अंग्रेजी की बात करें एफ यू एन, तो फन का मतलब होता है मनोरंजन, हम इसको ऐसा समझ सकते हैं। और अगर हम इसको उर्दू की बात करते हैं फ़न, तो उस फ़न का मतलब होता है हुनर। जैसे आप में आप अच्छा गाते हैं तो आप अच्छे गायक हैं, आप अच्छे फ़नकार हैं, ठीक है। तो ये फ़न और फन में फ़र्क है। फ का फ़र्क मैं जो आपको बताना चाहता हूँ वो फ है, फ नहीं है हिंदी वर्णमाला में। तो अगर हिंदी का कोई भी शब्द है तो उसमें फ होगा, उसे फ ना बोलें, ठीक है। इसके बाद अगला है ब, ठीक है, ब बकरी वाला। इसके ब के उच्चारण में भी आपने देखा होगा ओठ होठ भिड़ रहे हैं। प फ ब, ब का उच्चारण हमें थोड़ा सा और गले के निचले हिस्से से करना है और होठ भिड़ाने हैं, ठीक है। ब, प फ ब, ठीक है। इसके लिए हम बी लिखते हैं अंग्रेजी में। और इस बी में अगर हमने एच मिलाया, यानी कि हमने ब में अगर ह का उच्चारण मिलाया, जैसे हमने प में ह का उच्चारण मिलाकर फ बोला, उसी तरह ब के उच्चारण में अगर हमने ह मिलाया तो यह हुआ भ, भट्टी वाला भ। इसमें हमें थोड़ा सा आपको महसूस होगा कि ह का उच्चारण हम और थोड़े निचले हिस्से से कर रहे हैं। भ, ब में ह मिलाया, भ, ठीक है। और फिर आता है नासिक्य। नासिक्य यानी कि इसमें हमें नाक का भी इस्तेमाल करना है और वो है म। प फ ब भ म। म में हमें नाक का भी सहारा लेना है। नाक के नाक, इसीलिए इसको नासिक्य कहा जाता है क्योंकि हम इसमें नाक का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो नासिक्य आपने देखा होगा हिंदी वर्णमाला में जितने भी क, च, ट, त, प, हम इनकी अगर बात करें तो इसमें जो आखिरी इस वर्णमाला का जो अक्षर है वो नासिक्य है, यानी कि उसमें नाक का भी इस्तेमाल हो रहा है, नाक से इसका उच्चारण हो रहा है। तो ध्यान रखें प फ ब भ और म है नासिक्य, क्योंकि इसमें हम नाक का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ये सारे के सारे जो वर्णमाला के अक्षर हैं ये सब होठ से इस, आ, आ, बोले जाते हैं, तो इसलिए इनको बोलते हैं ओष्ठ्य वर्णमाला के अक्षर, ठीक है। आगे आने वाली Videos में मैं हिंदी जो वर्णमाला है उसके और जो बाकी अक्षर हैं उनका उच्चारण किस अंग से और कैसे साफ हो सकता है उसके बारे में आपको बताऊंगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर लिखकर बताएं कमेंट बॉक्स में। पसंद आया है लाइक करें, शेयर करें और हाँ सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके आगे जो बेल आइकन है उसे हिट कर दें ताकि आप तक मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा पहुंचती रहे। आप हमारे सारे सोशल प्लेटफॉर्म पर भी हमसे जुड़ सकते हैं, Facebook पर, Twitter पर, यूट्यूब पर, Instagram पर, व्हाट्सएप पर या फिर टेलीग्राम पर। सारे के सारे आईडी इस वक्त आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।